क्या है, तो वही कॉन्सेप्ट आपको पढ़ाने का प्रयास कर रहा हूं कि कब will be के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है और कब will be के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म आता है। तो इनका सेंस क्या बनता है, कहां Active बनता है, कहां Passive बनता है। तो पढ़ाऊंगा नहीं भी, कॉन्सेप्ट दूंगा, कॉपी पेन ले लिया ना, बहुत अच्छे। रूल फंडा कुछ नहीं पढ़-, पढ़ना, सीधा डायरेक्ट फैक्ट लो, सीधा डायरेक्ट कॉन्सेप्ट लो और फैक्ट लो। पढ़ाता नहीं भी, डायरेक्ट फैक्ट दूंगा, डायरेक्ट कॉन्सेप्ट दूंगा, कुछ रूल नहीं पढ़ना। अब यहां पर आ जाओ, मैंने क्या कहा, आपका सबसे मोटा जो उलझन है will be, will be के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म आ गया, और मैंने क्या कहा आपसे, will be, will be के साथ आ गया वर्ब का थर्ड फॉर्म। अब सर will be ठीक है, लेकिन वर्ब का थर्ड फॉर्म और वर्ब का फोर्थ फॉर्म, सर कॉन्सेप्ट क्या है, यहां पर देखो, जब आपका will be के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म आता है तो फो-, अच्छा सबसे पहली चीज ये चीज देखो, फोर्थ फॉर्म है क्या। फोर्थ फॉर्म को कहते हैं हम ING form of the verb. जब आपकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लग जाए तो आपका क्या बन जाता है, v4 बन जाता है। कैसे सर, जैसे कि go plus ING, go plus ING तो क्या हो गया, गोइंग हो गया। मैंने क्या कहा आपसे, eat plus ING, eat plus ING तो क्या हो गया, ईटिंग हो गया। क्या हो गया, ईटिंग हो गया। तो ये क्या है, आपकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। ये क्या हो गया, वर्ब का फोर्थ फॉर्म है। तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से क्या बनता है, वर्ब का फोर्थ फॉर्म। इसीलिए जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है वो रियल होता है। क्या होता है, रियल होता है। बाकी के सारे फॉर्म क्रिएशन वर्ब है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से ही क्रिएट किए जाते हैं। तो मैंने क्या कहा, वर्ब, अभी इस पर आऊंगा, अभी इन पर आऊंगा, सबसे पहले सुन लो ये चीज, एक्स्ट्रा नॉलेज है, डिमांड रख लो। मैंने क्या कहा, जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है वो रियल है। मैंने क्या कहा, जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है वो क्या है, रियल है। बाकी के जो चार फॉर्म है, second form, third form, fourth form और फिफ्थ फॉर्म, ये सारे क्रिएशन है। क्या कहा बाबू, क्रिएशन वर्ब है, क्योंकि ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से ही क्रिएट किए जाते हैं। इसीलिए डिक्शनरी का जितना वर्ब है वो सब we one है। क्या है, सब we one. तो we one से ही बनाए जाते हैं V two, V three, V four और वी फाइव। ठीक है भाई, तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म रियल, बाकी के सब क्रिएशन। अब यहां पर आ जाओ, तो जो आपका v4 बन रहा है वो कैसे बन रहा है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगा दीजिए, बन गया क्या, V four. Go plus ING going, eat plus ING eating. तो we one क्या है, गो और ईट, और v4 क्या है आपकी, गोइंग और ईटिंग। तो we one से क्या बनता है, v4, इसीलिए इसको रियल कहते हैं, रियल। अब आओ यहां पर, मैंने क्या कहा, will be के साथ यदि v4 आ जाता है, देखो भाई मैंने क्या कहा, यदि will be के साथ आपका v4 आ गया, will be, will be plus V four, तो ये बना देगा आपका फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस। क्या कहा, future continuous, future continuous tense बना देगा। उसके बाद सेंस देगा आपका रहा होगा, रहा होगा। कैसे सर, जैसे कि मैंने आपसे कहा कि he will be playing match, he will be playing match. क्या कहा, he will be playing match, वह मैच खेल रहा होगा। उसके बाद मैंने क्या कहा, Ram will be eating food. क्या कहा बाबूजी? Ram will be eating food. इस पर अभी आऊंगा, रुको, टेंशन मत लो, इस पर भी आऊंगा, एग्जाम्पल दूंगा, सारा कॉन्सेप्ट को कॉपी पेन ले लिया ना, बहुत अच्छे। यहां पर मैंने क्या कहा, will be के साथ v4 है तो क्या है, फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस है, सेंस क्या दे रहा रहा होगा, he will be playing match, वह मैच खेल रहा होगा। उसके बाद will be के साथ v4 है तो मैंने क्या कहा, Ram will be eating food, Ram खाना खा रहा होगा। लेकिन नोट कहां पर लगेगा, विल के बाद। कहां पर लगेगा, विल के बाद। जैसे कि मैंने क्या कहा, she will not be, she will not be washing clothes, she will not be washing clothes, वह जो है कपड़े नहीं धो रही होगी। तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। इंट्रोगेटिव सेंटेंस में विल आ गया, आ जाएगा, बी जहां है वहीं पर रहेगा। उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म कब आता है सर? वह जब will be के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म लग जाता है तो वो बना देता है Passive Voice. क्या बना देता है? Passive voice. Passive voice कौन से टेंस का? Passive Voice बना देगा आपका फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस का। किसका भाई? फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस का आपका जो है Passive Voice बना देगा जब will be के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म लग जाए तो। कौन से टेंस का? फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस का। कैसे सर? जैसे कि मैंने कहा आपसे I will play match, I will play match, तो विल के साथ मैंने क्या कहा, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म दे दिया, तो क्या बना दिया, फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस, मैं मैच खेलूंगा। और इसका Passive Voice बनेगा will be plus third form से, तो मैच को कर देंगे आगे, आई चला जाएगा पीछे, तो क्या होगा भाई, match will be, match will be, will be, उसके बाद क्या वर्ब का थर्ड फॉर्म प्ले है तो क्या हो जाएगा, played, match will be played by me, match जो है मेरे द्वारा खेला जाएगा, मैं मैच खेलूंगा, मैच मेरे द्वारा खेला जाएगा। उसके बाद, उसके बाद मैंने क्या कहा आपसे, he will not, he will not make food, he will not make food. तो यहां पर मैंने क्या कहा, फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस है, वह खाना नहीं बनाएगा, तो इसका Passive Voice कैसे, will be plus verb का थर्ड फॉर्म, तो ऑब्जेक्ट है वो आगे आ जाएगा, ही है वो पीछे चला जाएगा। उसके बाद मैंने क्या कहा, तो food will not be, will not be made by him, made by him. तो यहां पर मैंने क्या कहा, will not be है, will be not नहीं, यदि आप will be not कर दोगे, will be not कर दिया तो ये हो जाएगा गलत। तो इसका सही क्या होता है, will not be. क्या कहा बाबूजी, will not be, will not be, food will not be made by him. तो मैंने क्या कहा आपसे, जब will be के साथ v4 लग गया तो फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस बना देगा। क्या भाई, फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस जो सेंस देगा रहा होगा का। उसके बाद मैंने क्या कहा, यदि will be के साथ आया तो फ्यू-, फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस का Passive Voice बना देगा। क्या बना देगा, Passive Voice. जैसे कि मैंने कहा I will play match, मैं मैच खेलूंगा, match will be played by me, match मेरे द्वारा खेला जाएगा।
यहां पर देखो will be will be के बाद क्या दे दिया, डायरेक्ट वर्ब का थर्ड फॉर्म। Will be के बाद क्या, डायरेक्ट वर्ब का थर्ड फॉर्म। क्या बना दिया, Passive Voice. कौन से टेंस का, Future indefinite टेंस का। कौन सा, Future indefinite टेंस का। उसके बाद उसके बाद मैंने क्या कहा, he will not make food, वह खाना नहीं बनाएगा और खाना उसके द्वारा नहीं बनाया जाएगा। तो ये Future indefinite टेंस का Active Voice है और ये Future indefinite टेंस का Passive Voice है। Will be के बाद डायरेक्ट वर्ब का थर्ड फॉर्म है, तो ये बन गया Future indefinite टेंस का Passive Voice. और मैंने क्या कहा, ये चीज आपको अवश्य ध्यान रखना पड़ेगा, Will be के साथ v4 तो टेंस, Will be के साथ v3 तो Passive Voice. कौन से टेंस का, Future indefinite टेंस का। Okay, thank you, take care.